भाई और बहनों, पहले कॉंग्रेस, फिर लेप्ट और अब टीमे टीमसी ने बंगाल के विकास को अबुरुद्ध करके रखा है। दीजी का बीट ट्रेक रिकर्ड, दलीत, आदिवासी, पिछणों का हक चिनना, दलीतों का हक चिन लेना, आदिवासीं का हक चिन लेना, पिछणों का हक चिन लेना, गरीबों का हक चिन लेना, और भोट मेंकी राजनिती के लिए तुस्त्री करन करते रहना। यही इनका खेल चला है। दीदी ने बंगाल के युवाओं के यहां की युवापीडी के बहुत किम्ती बहुत किम्ती दस साल छिल लिये हैं। दीदीर पार्टी होच्छे निर्ममतार पाड़ साला। दीदीर पाड़ साला ते सिलेबद होच्छे तोला बाजी। दीदीर पाड़ साला ते सिलेबद होच्छे कटमनी। दीदीर पाड़ साला ते सिलेबद होच्छे सिंडिके। दीदीर पाड़ साला ते उत्पिडने ट्रेनिंग देवा होच्छे आरा जोको तोर ट्रेनिंग देवा होच्छे साथियों आज पस्चिम मंगाल में शिक्षा की क्या स्थिती हैं। एक खड़कपुर के लोग बहुत भली भाती जानते हैं। बहनों और भाईयों सिक्षा को लेकर दीदी और उनकी पार्टी की सोच का एक और उदारण आज मैं आपको देता हूँ। हमारे देश में साड़े तीन दसक के बाद याने करीब 35 साल के बाद नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती लाई गई है। पूरे हिंदुस्तान में पूरे हिंदुस्तान में ये नई शिक्षा राष्ट्रिय शिक्षा नीती की तारीप हो रही है। और इसका मकसद है 21 सदी की जरूरतों के अनुसार सिक्षा में बढ़लाव हो। राष्ट्रिय शिक्षा नीती में शिक्षकों की ट्रेनिंग से लेकर स्कील अफगरडेशन तक अनेक प्रावधान किये गए हैं। और इसकी एक प्रमुख बात है स्थानिय भाशाओं में पढ़ाई पर बल। टेक्निकल एजुकेशन हो, मेडिकल की पढ़ाई हो या फिर प्रोफेशनल कोर्स। इन सब में स्थानिय भाशाओं पर जोर दिया गया है। हम चाहते हैं कि गाव और गरीब का बच्चा और भी आसानी से डॉक्टर, इंजिनियर, मेनेजर किसी कमपनी का CEO बन सके। आप मुझे बताईए भाईयां गरीब का बच्चा भी डॉक्टर बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए। गरीब का बच्चा भी एंजीनियर होना चाहिए गरीब की बेटी भी अपने सपने पूरे कर सके ऐसी ववत्ता होनी चाहिए गरीब की नहीं होनी चाहिए और उसको डॉक्टर बनाएंगे, लेकिन दीदी को तो इसका भी विरोध है, दीदी की सरकार नई राष्ट्रिय शिक्षानिती को लागी करने में मना कर रही हैं, आना कर रही हैं, दीदी को पस्चिम मंगाल के लाखो युवाओं के भविश्की, उनके केरियर की कोई चिंता नहीं है, मैं बंगाल के नवजवानों को बरोसा देता हूँ, अब लोगों का स्वसंद देना चाहता हूँ, अब दीजी को बंगाल के युवाओं के भविश्के साथ नहीं खेलने दिया जाएगा, वो कहती रहे हैं, खेला हो बे, लेकिन पूरा बंगालाज कह रहा है, यह हमारा पश्चिम बंगालाज कह रहा है, खेला शेज हो बे, विकास आरंबो हो बे,